Hey friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, इन दिनों हम बात कर रहे हैं बीजों के बारे में और हर बीज के बारे में हम एक अलग और एक सेपरेट वीडियो आपके लिए बना रहे हैं। इस सीरीज के अंदर हम ऑलरेडी पंपकिन सीड्स के बारे में कल बात कर चुके हैं और आज हम बात करने वाले हैं sunflower seeds के बारे में, मतलब सूरजमुखी के बीजों के बारे में। दोस्तों, सूरजमुखी के बीज क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं, क्यों हमें अपनी डाइट में शामिल करने चाहिए और कौन-कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जिसके लिए हम sunflower seeds को अपने रूटीन में शामिल कर सकते हैं, यही सब कुछ है आज के इस वीडियो के अंदर। तो अगर आपको भी लगता है कि ये आपके लिए एक इंटरेस्टिंग वीडियो हो सकता है तो लास्ट तक जरूर देखें। मैं हमेशा कहता हूं कि मेरे वीडियोस को आप स्किप करके ना देखा करें, क्योंकि स्किप करने से आप बहुत बार बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बीच में स्किप कर जाते हो, जिसकी वजह से फिर नीचे आकर के आप कमेंट बॉक्स में लिखते हो सर ये कैसे करना है, वो कैसे करना है, एंड वो ऑलरेडी वीडियो के अंदर डिस्कस किया जा चुका होता है। सो, अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके लिए काम का हो सकता है और अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक लाइक का बटन जरूर दबाएं, क्योंकि हम मेहनत करते हैं आपके लिए। आप सिर्फ हमें एक लाइक का बटन दबा करके मोटिवेट कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं डॉक्टर मनोज, एक अरोमा थेरेपिस्ट, एक नेचुरोथेरेपिस्ट। दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग बात करते हैं skin care, hair care, health care, personality development और हीलिंग से जुड़े टॉपिक्स के बारे में। इस चैनल पर अपलोड होने वाले वीडियोस को आपका बहुत सारा प्यार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, sunflower seeds जो होते हैं वो सूरजमुखी के फूल से निकाले जाते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोगों में भ्रांतियां हैं कि सूरजमुखी का बीज तो काला होता है, मार्केट में व्हाइट मिल रहा है, वो डुप्लीकेट है। दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहली जो चीज आपको समझनी होगी कि जो काला या स्लेटी रंग का जो आपको बीज सूरजमुखी के नाम पर मार्केट में मिलता है वो भी सूरजमुखी है, लेकिन वो काले रंग का या स्लेटी रंग का उसके ऊपर छिलका चढ़ा हुआ है। तो अगर आप उसे खाना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको उसके छिलके को हटाना होगा। जब आप उस छिलके को हटाएंगे तो आपको नॉर्मल आइवरी कलर का जो sunflower सीड होता है वो मिलेगा, और वही बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारी ब्रांड्स हमें छील करके भी देती हैं। सो कंफ्यूज मत होइए, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे बोलते हैं कि सर आप जो बीज दिखाते हैं वो तो बीज होते ही नहीं है, वो तो कुछ और होता है। तो यारों, आप समझो कि आप कहीं ना कहीं पर बिना नॉलेज के, बिना ज्ञान के बहुत कुछ बोल जाते हो। सो ध्यान रखें कि आप क्या बोल रहे हैं। सो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आप sunflower seeds की। sunflower सीड में होता है सबसे ज्यादा सेलेनियम। अब सेलेनियम क्या करता है? सेलेनियम हमारे शरीर के अंदर थायराइड ग्लैंड के काम को बैलेंस करता है। तो अगर आपको हाइपरथायराइड है, हाइपोथायराइडिज्म है, या आपको थायराइड का जो प्रोफाइल है T three, T four, T S H का किसी भी तरह से डिस्टर्ब्ड है, तो आपको sunflower seeds जरूर खाने चाहिए। क्या होगा तरीका? तो sunflower seeds को अगर आप थायराइड के लिए खा रहे हो तो इसको हल्का सा रोस्ट करके खाइए।
रोस्ट करने से इसका जो सेलेनियम होता है वो और बढ़ जाता है, और जब सेलेनियम बढ़ जाता है तो आप इसको रोस्ट करके रख लो और इसमें से दो चम्मच शाम के समय खाइए। मतलब लंच और डिनर के बीच में जो मंचिंग वाला टाइम होता है ना, पांच बजे छह बजे लगता है कुछ खाएं कुछ खाएं, क्रेविंग्स होती हैं, वहां पर अगर आप इसे खाएंगे तो डेफिनेटली ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। नंबर दो आता है दोस्तों बेनिफिट, वो आता है अर्थराइटिस के लिए। अर्थराइटिस मतलब हड्डियों का रोग है और यहां पर मैंगनीज जो है ना वो एक की फैक्टर बनकर आता है। sunflower seeds में होने वाला मैंगनीज और कॉपर आपकी हड्डियों को मजबूत करता है और अगर ये आपके शरीर में कमी ऑलरेडी चल रही है और उसकी वजह से आपको अर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस या रूमेटॉइड अर्थराइटिस है, तो यहां पर sunflower seeds आपके लिए एक जादुई चीज की तरह काम कर सकते हैं। सो अगर आप यहां पर अर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस या रूमेटॉइड अर्थराइटिस के लिए sunflower seeds ले रहे हैं तो आपको उन्हें रात को भिगो करके सुबह लेना चाहिए। तो दो चम्मच आप sunflower seeds को रात को सोते समय थोड़े से पानी के अंदर भिगो देंगे और सुबह आपको उन्हें अच्छे से चबा करके खाना है और उसके आधे घंटे बाद या आधे घंटे पहले आपको कुछ भी नहीं खाना है, ये चीज ध्यान रखें। और उसके बाद आप आराम से जो भी नाश्ता, जो भी आपका प्रोसेस है वो आप आराम से कर सकते हैं। नंबर तीन जो बेनिफिट आता है दोस्तों sunflower सीड का, वो आता है हमारी स्किन और हमारे बालों के लिए। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है हमारे शरीर में पानी की कमी होने लगती है, हमारे शरीर जो है वो डिहाइड्रेटेड हो जाता है। हमारा शरीर डिहाइड्रेशन की वजह से बहुत बार हमारे बालों में इतना ज्यादा असर डालता है कि हमारे बाल जो हैं वो फ्रीजी दिखने लगते हैं, हमारे चेहरे पर प्रीमेच्योर एजिंग दिखने लगती है, हमारी स्किन जो है वो समय से पहले बूढ़ी हो जाती है और हमारा जो पूरा शरीर है वो कहीं ना कहीं पर जो एज के साइंस हैं वो अब आपको बहुत ईजिली दिखाने लगता है। सो अगर आप भी चाहते हैं कि आपके शरीर से आपको किसी भी तरह से एजिंग का सिम्टम ना नजर आए, आपके बाल चमकदार रहें, मुलायम रहें, आपकी स्किन जो है वो अच्छी रहे और आपकी स्किन से किसी को एज का अंदाजा ना लगे, तो sunflower seeds आपको जरूर अपनी डाइट में शामिल करने चाहिए। नाश्ते से पहले और रात को सोते समय दूध के साथ, ये दो समय पर आपको जरूर sunflower seeds ऐसे ही सिंपल खाइए, अच्छे से चबा चबा के और ऊपर से दूध पी लीजिए, बहुत ज्यादा फायदा देने वाले हैं। नंबर चार जो बेनिफिट आता है दोस्तों sunflower सीड का, वो आता है हमारी मेमोरी के लिए, क्योंकि इसके अंदर फास्फोरस बहुत होता है एंड फास्फोरस होने की वजह से ये हमारी मेमोरी को बहुत अच्छा करता है। बहुत बार ऐसा होता है कि एज बढ़ने के साथ-साथ हम चीज़ों को भूलने लगते हैं। हम फ़ोन उठाते हैं, हम भूल जाते हैं कि हमने किसको फ़ोन करने के लिए फ़ोन उठाया था। हम ताला लगा करके घर से 10-12 कदम आगे जाते हैं, फिर चेक करने आते हैं कि यार लगाया कि नहीं लगाया। तो ये सारी जो कंफ्यूजन है, ये जो फॉगिंग है, जो आपको कहीं ना कहीं पर दिक्कत दे रही है या जिसकी वजह से आप डिसीजंस नहीं ले पा रहे हो, आपको लगता है कि यार मैं डिसीजन पहले तो बहुत क्विक ले लिया करता था, लेकिन आज मैं बहुत लंबा समय लेने के बाद भी सही डिसीजन नहीं ले पा रहा हूं। तो ये जो तरीका है sunflower सीड लेने का, ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। सो दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लेना है लगभग दो टेबलस्पून sunflower सीड और उस दो टेबलस्पून sunflower सीड के अंदर आपको मिलाना है आधा चम्मच राई का, और इन दोनों चीजों को अच्छे से मिला करके रात को सोते समय आप लीजिए गुनगुने दूध के साथ में। यू विल फील कि पंद्रह से बीस दिनों में ही आपकी मेमोरी बहुत अच्छी हो गई है। अपने बच्चों को भी खिलाइए, वो बच्चे जो पढ़ते हैं लेकिन उन्हें याद नहीं होता या एग्जाम में क्वेश्चन पेपर आते ही सब डिप्रेशन में हो जाते हैं और उसकी वजह से वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, तो सैंडल जो sunflower सीड है बहुत ज्यादा काम करके देगा अगर आप उसे इस तरह से लेते हैं। छह साल के बच्चे से लेकर के छह सौ साल तक के बुजुर्ग को ये आप बहुत आराम से दे सकते हैं। छह सौ साल मतलब जोक सपाट है यार, आप लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हो कि यार छह सौ साल का भी कोई हो सकता है क्या, ऐसा फ्लो में निकल जाता है, तो आप टेंशन मत लिया कीजिए कभी भी। एक और चीज मैं आपको यहां पर ऐड करना चाहूंगा, वो ये कि अगर आपको लगता है कि आपके जो मसल्स हैं उसमें क्रैम्प आ जाते हैं, चलते चलते आपको लगता है कि आपकी मसल्स बहुत ज्यादा पेन कर रही हैं, बहुत दिक्कत दे रही हैं, तो वहां पर भी आपको sunflower seeds जरूर कंज्यूम करने चाहिए। रात को सोते समय अगर आप sunflower seeds को हल्का सा रोस्ट कर लेते हो देसी घी के साथ में या बटर के साथ में और उसे अगर कंज्यूम करते हो तो ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करके देगा आपका जो मसल क्रैम्प है उसको खत्म करने के लिए। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि sunflower seeds के ये जो बेनिफिट्स मैंने आपको बताए ये आपको बहुत ज्यादा पसंद आए होंगे। मैं डिस्क्रिप्शन में आपको sunflower seeds को परचेज करने का, जो ऑर्गेनिक सीड्स होंगे वो परचेज करने का आपको लिंक दे दूंगा, जहां से जाकर के आप इजीली परचेज कर पाएंगे और अपनी दिनचर्या में इसे जरूर शामिल करेंगे। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यही आपकी तरफ से हमें मोटिवेशन मिलता है, जिसकी वजह से हम ऊर्जावान हो जाते हैं और हम आपके लिए बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं इसी तरह का नया-नया वीडियो कंटेंट क्रिएट करने के लिए। आपका प्यार आप हमें इसी तरह से देते रहोगे, इसी आशा के साथ आपसे अलविदा लेता आपका knowledge friend doctor Manoj. Thank you so much, bye bye, love you all.